नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं PF से जुड़े कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ें, जैसे कि PF कटने से कैसे मिलती है पेंशन और PF के लिए कितने साल की करनी होगी नौकरी और क्या कहता है इसका नियम। तो सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले जो भी लोग हैं उनका एक हिस्सा PF के तौर पे भी कटता है, जो उनका सैलरी आता है उसका एक हिस्सा PF के तौर पे भी कटता है, जो कि हर महीने उनके PF के अकाउंट में डिपॉजिट हो जाता है। हालांकि इसको लेके कुछ ऐसे नियम और शर्तें हैं जिसे अगर आप पूरा करते हैं तो आप पेंशन के हकदार भी हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि क्या है वो नियम। जो भी लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं वो चाहते हैं कि उनका जो सैलरी है उसका कुछ हिस्सा ऐसे जगह इन्वेस्ट करें जिनका आगे चल के अच्छा रिटर्न मिले, जिससे रिटायरमेंट के बाद उन्हें कोई परेशानी ज़्यादा झेलने को न पड़े। अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो आपके लिए जो PF है वो एक शानदार ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह से आप PF के थ्रू ही आप एक अच्छा इन्वेस्ट करके अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। जो भी लोग जिनका PF कटता है वो ई पी एस 95 के तहत उन्हें पेंशन भी दिया जाता है। तो इसके पीछे कुछ वजह है, कुछ नियम है जिसको फॉलो करना होता है, वही नियम आपको बताने वाले हैं। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं और आप चाहते हैं कि आपको भी पेंशन के तौर पे कुछ मिले जिससे भविष्य में आपको कुछ मदद मिल सके, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप 10 साल तक प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो आपका पेंशन पक्का हो जाएगा। तो चलिए इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हम आपको जो PF का ई पी एस 95 है इसके बारे में बताएंगे कि आखिर ये ई पी एस क्या होता है। ई पी एस की बात करें तो यह एक पे, पेंशन स्कीम होता है जिसे ई पी एफ ओ द्वारा मैनेज किया जाता है। इस स्कीम के तहत जो भी नए या फिर पुराने यानी कि ऑलरेडी जो हैं ई पी एफ मेंबर वो इसमें मौजूद होते हैं। अगर हम इस स्कीम की बात करें तो इसका सिर्फ एकमात्र नियम है। नियम यह है कि आपको सिर्फ 10 साल का नौकरी पूरा करना होता है और जैसे ही आपका 10 साल का नौकरी पूरा होता है उसके बाद आप पेंशन के हकदार हो जाते हैं। तो ये जो ई पी एस 95 है इसे ई पी एफ ओ द्वारा मैनेज किया जाता है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी सी कुछ चीज़ें बात कर लेते हैं। ई पी एस 95 को ई पी एफ ओ ने 19 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को शुरू किया था, जो कि संगठित क्षेत्र में कर्मचारियों को ज़रूरत की ज़रूरत को पूरा करने के सामाजिक सुरक्षा के तौर पे एक अच्छी पहल है। ई पी एस 95 को ई पी एफ ओ द्वारा मैनेज किया जाता है और यह योजना अंठानवे अंठानवे वर्ष की आयु पात्र तक पहुंचने वाले लोगों को पेंशन की सुविधा देता है। अगर नियम देखा जाए तो 9 साल 6 महीना अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो उसे 10 साल काउंट किया जाता है। लेकिन अगर वहीं आप उससे एक महीना भी कम करते हैं तो उसे सिर्फ 9 साल ही काउंट किया जाता है। तो जो भी लोग अगर 9 साल यानी कि 10 साल से कम तक नौकरी करते हैं तो वो अपने अकाउंट में जो भी पैसा पीएफ के तौर पे कटा है उसे निकाल सकते हैं। लेकिन वहीं जैसे ही उनका समय जो जॉब का टाइम 10 साल से ज़्यादा होता है तो उनको पेंशन के तौर पे पैसे मिलने लगते हैं। चलिए अब जो पीएफ कटता है उसके कैलकुलेशन को समझते हैं कि कटौती का कैलकुलेशन क्या होता है। बहुत सारे लोग हैं जिनका पीएफ कटता है लेकिन अभी तक उनको ये नहीं पता कि इसका कैलकुलेशन क्या होता है, किस हिसाब से उनके सैलरी से पीएफ काटा जाता है। तो सब कुछ हम लोग डिटेल में समझते हैं। अगर हम कैलकुलेशन की बात करें तो जो भी कर्मचारी हैं जिनका बेसिक सैलरी प्लस डीए का जो बारह बारह फीसदी होता है, तो जो उनके सैलरी के मतलब जो भी कर्मचारी हैं उनके सैलरी के जो बेसिक सैलरी प्लस डीए का बारह फीसदी पीएफ के तौर पे उनके पीएफ अकाउंट में डिपॉजिट हो जाता है, जिसमें कर्मचारी का पूरा हिस्सा ईपीएफ में जाता है, जबकि नियोक्ता का आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना में जाता है और तीन दशमलव छः सात प्रतिशत हर महीने ईपीएफ योगदान में जाता है। इतना जानने के बाद बहुत सारे लोग हैं जिनके मन में ये सवाल आएगा कि अगर हम जॉब कर रहे हैं और बहुत बार ऐसा होता है कि प्राइवेट सेक्टर में लोग थक जाते हैं एक जॉब से तो वो दूसरे जॉब पकड़ लेते हैं, तो सवाल ये आता है कि क्या अगर हम दो जॉब कर रहे हैं तो उसके बीच में कुछ ना कुछ गैप हो ही जाता है, अगर ऐसा गैप होता है तो क्या हमें पेंशन मिलेगा या नहीं। तो चलिए इसको समझते हैं। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि आपका जो टोटल टेन्योर 10 साल का होना चाहिए। देखिए अगर आप नए जॉब पकड़ते हैं और पुराने जो जॉब कर रहे थे तो दोनों की अगर हम बात करें तो दोनों का टाइमिंग तभी काउंट होगा जब आपका जो पीएफ नंबर है, ठीक है, यूएएन नंबर जिसको बोलते हैं, वो सेम होना चाहिए। और दोनों का अगर हम टेन्योर मिलाएं और 10 साल पूर जाता है तो आप पेंशन के हकदार हो जाते हैं। तो आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका जो पुराना वाला यूएन नंबर है वो होना चाहिए, यानी कि अगर पिछले जॉब के का जो आपका सैलरी स्लिप है वो होना चाहिए, उस पर ही हर चीज़ डिस्क्राइब किया गया रहता है आपका यूएन नंबर, ठीक है। तो वही यूएन नंबर दे के दूसरे जॉब को ज्वाइन करिएगा, इससे आपका जो टाइमिंग है वो कैलकुलेट काउंट किया जाएगा, ठीक है। अब आपको ईपीएस के तरफ से कुछ पेंशन के बारे में बता देते हैं कि ईपीएस अलग-अलग तरह का पेंशन जारी करता है, चलिए उसको समझ लेते हैं। अगर ईपीएस पंचानवे की बात करें तो ये विधवा पेंशन, बाल पेंशन और अनाथों के लिए पेंशन जारी करता है। जैसे कि कोई कर्मचारी कार्य कर रहा है और उस दौरान उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसका जो पेंशन है, ठीक है, उसके पत्नी को दिया जाएगा। अगर वो कोई दूसरा शादी कर लेती है तो जो उसका बच्चा होगा उसको मिलता है। उम्मीद करते हैं जो भी चीज़ें यहाँ पे बताई गई होंगी आपको समझ में आ गया होगा। तो ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।